नमस्ते दोस्तों, मैं डॉक्टर नामदेव तोंगरे स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे इस चैनल पे। दोस्तों, इससे पहले के एडमिशन से रिलेटेड कुछ वीडियोस थे जो मराठी में थे। कई लोगों की रिक्वेस्ट आई है कि ये वीडियो जो है हिंदी में बननी चाहिए, तो मैंने कोशिश की है कि ये कुछ वीडियोस हिंदी में भी बने। तो आज हम देखने वाले हैं scope and career in biochemistry, जिसमें BSc, MSc, PhD इत्यादि कोर्स के बारे में हम लोग जानकारी लेंगे। दोस्तों, ज्यादातर हम लोग ट्वेल्थ साइंस के बाद हम लोग यही सोच में पड़ते हैं कि हमें करना क्या है, क्योंकि साइंस एक इतनी वास्ट ब्रांच है कि हमें कोर्स चूज करने में बहुत दिक्कत आती है। इनमें से कई कोर्सेज पे मैंने सोचा है कि कुछ वीडियोस बनाऊं, उसमें से आज हम लोग देखेंगे कि Biochemistry यानी जीव रसायन शास्त्र में हमें क्या स्कोप है और ये क्या-क्या करियर अपॉर्चुनिटीज है। शुरुआत करते हैं Biochemistry के बेसिक डेफिनेशन से, जिसमें ऐसा कहा गया है कि biochemistry is the application of chemistry to study the biological process at the cellular and molecular level. जैसे कि Biochemistry में यूज होता है chemistry, physics, molecular biology, immunology to study the structure and behaviour of the complex molecule found in the biological material and the ways this molecule interact to forms the cells, tissue and the whole organism. उदाहरण के तौर पर अगर हम लोग देखेंगे तो वैद्यक शास्त्र यानी मेडिसिन या फिर रिलेटेड जो फील्ड है उनमें अगर हमें एक्सपर्टीज यानी महारत हासिल करना है तो हमें बायोकेमिकल नॉलेज होने की जरूरत है, क्योंकि वहां पर हमें मेटाबॉलिज्म, सेल फंक्शन, ग्रोथ और ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड जो भी फिनोमिनन है वो हमें स्टडी करने होते हैं। यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल लिया है जिसमें जॉइंट पेन यानी कि गाउट, यानी हम लोग उसे हिंदी में गठिया रोग कहते हैं, अगर वो क्यों होता है ये अगर हमें जानना है तो हमें उसके लिए बायोकेमिकल नॉलेज होना जरूरी है, यानी Biochemistry से रिलेटेड जो भी टेस्ट है वो हमें जानना जरूरी है। हम इस केस को Biochemistry के एंगल से देखेंगे तो हमें मेजर करना पड़ता है यूरिक एसिड का लेवल। ये जितने भी पैथोलॉजिस्ट और क्लिनिशियंस हैं ये सब डिपेंडेंट होते हैं इन बायोकेमिकल टेस्ट पे, पैथोलॉजिकल टेस्ट पे, जहां पर वो ये बायोकेमिकल टेस्ट या पैथोलॉजिकल टेस्ट के रिजल्ट्स के अनुसार ये समझ पाते हैं कि एक्चुअल पेशेंट्स को क्या हुआ है। इसलिए Biochemistry की पढ़ाई यानी Biochemistry का नॉलेज होना हमें बहुत जरूरी है। जैसे मैंने वीडियो के शुरुआत में ही कहा था कि ट्वेल्थ साइंस के बाद हम लोग सोच में पड़ जाते हैं कि हमें आगे करना क्या है। उसमें हमने Biochemistry यानी जीव रसायन शास्त्र का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखा है, उसमें अब हम देखेंगे कि ट्वेल्थ साइंस के बाद हम लोग बैचलर ऑफ साइंस मतलब BSc Biochemistry में एडमिशन कैसे ले सकते हैं, उसके लिए क्या-क्या प्री रिक्विजिट है। जैसे यहाँ पर हम लोग अगर देखते हैं ड्यूरेशन के बारे में, यानी कितने साल लगते हैं, तो जनरल साइंस की तरह, जनरल ग्रेजुएशन की तरह हमें इसके लिए तीन साल लगेंगे, क्योंकि ये भी ग्रेजुएशन का कोर्स है। हमारी जो एज लिमिट है वो है अठारह साल और हमें बारहवीं में पचपन परसेंट होना जरूरी है। उसके बाद अगर हम लोग सब्जेक्ट देखते हैं तो हमें सब्जेक्ट्स में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी यानी कि पीसीबी ग्रुप होना जरूरी है। और फीस के बारे में अगर हम लोग देखते हैं तो ये तीस हजार से लेकर डेढ़ लाख तक है। ये डिपेंड करता है हम लोग स्टेट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं, प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेते हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं या प्राइवेट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं। उसके बाद अगर हम लोग ये कोर्स कंप्लीट करते हैं और कोई जॉब अगर ज्वाइन करते हैं, नीचे मैं आपको बताऊंगा कि कौन से कौन से जॉब्स हैं, तो उसमें हमें सालाना साढ़े चार लाख तक पेमेंट मिल सकता है। अब हम देखेंगे कि हमें कौन सी जॉब मिल सकती है, जैसे production and development manager, medical writer, senior executive assistant, medical coder. ये एक बहुत ही उम्दा क्षेत्र है जहां पर BSc के बाद ही हमें जॉब मिलते हैं। Operation manager, business analyst, market manager, clinical research associate, ये भी एक रिसर्च ओरिएंटेड और इंडस्ट्री ओरिएंटेड जॉब है। उसके बाद प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज, यानी कि कहाँ कहाँ हमें ये जॉब मिल सकते हैं, जैसे टीसीएस, ये एक भारत की सबसे बड़ी कंसल्टेंसी सर्विस है। उसके बाद कॉग्निजेंट, ये भी क्लिनिकल रिलेटेड काम करती है। उसके बाद जैसे हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि agricultural research services, biotechnology firms, pharmaceutical firms जो है, केमिकल एंड पेट्रोलियम कंपनीज जो है, हमें BSc के बाद हायर करते हैं। यानी BSc Biochemistry अगर कोर्स हम लोग करते हैं तो हमें यहाँ पर नौकरी मिलने के ज्यादा से ज्यादा चांसेस हैं। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि अगर हम लोग BSc Biochemistry के बाद कोई जॉब नहीं करते हैं तो आगे के लिए हमारे पास क्या-क्या करियर ऑप्शन और क्या स्कोप है। तो हम लोग उसके बाद कर सकते हैं MSc Biochemistry, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन जो कोर्स है वो हम लोग कर सकते हैं। वो दो साल का होता है, ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज में अभी ये सेमेस्टर पैटर्न में हो चुका है। अब MSc Biochemistry के लिए जो पात्रता है, जो एलिजिबिलिटी है, उसमें हमें बैचलर ऑफ साइंस होना जरूरी है और उसमें हमें कम से कम 50% मार्क्स होने जरूरी है। उसके बाद BSc में जैसे biochemistry, chemistry, zoology, nutrition, food sciences, botany और BSc in animal science, medicine और वेटरनरी साइंस, इसके अलावा एग्रीकल्चर फील्ड से भी ग्रेजुएशन किए हुए विद्यार्थी पात्र हैं।
उसके बाद जो भी एप्लीकेशंस है, एडमिशन प्रोसेस जो है वो एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू होती है, जिसमें हम लोग अगर उदाहरण के तौर पर देखते हैं तो जिपमर, उस्मानिया, हैदराबाद यूनिवर्सिटी और कई यूनिवर्सिटीज़ और स्टेट यूनिवर्सिटीज, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कॉमन एडमिशन टेस्ट लेते हैं MSc biochemistry एडमिशन के लिए। तो हमें इन सब एग्जाम्स पे जो एंट्रेंस एग्जाम है उन पे ध्यान रखना ज़रूरी है। इससे रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशंस आते हैं उन पे ध्यान रखना ज़रूरी है। मेरे इस चैनल पे भी कई वीडियोस है जो इस एडमिशन से रिलेटेड वीडियोस है, वो आप नीचे जाके लिंक में देख सकते हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि एडमिशन प्रोसेस किस बेसिस पे होती है। जैसे मैंने कहा था कि एडमिशन जो प्रोसेस है वो एंट्रेंस एग्जाम के बेसिस पे होती है, जहां तक कि एंट्रेंस एग्जाम के बाद मेरिट लिस्ट लगती है, उसी के बेसिस पे एडमिशन प्रोसेस शुरू होती है। उसके बाद जो स्क्रीनिंग सिस्टम है उसमें भी हमारा पर्सनल इंटरव्यू जो होता है वो भी कंसिडर किया जाता है एडमिशन प्रोसेस में। इसके बाद मैं एक बात हाईलाइट करना चाहूंगा यहाँ पर कि कई लोग जो है अपनी आर्थिक या सामाजिक परिस्थिति की वजह से स्टेट या सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में यानी कि कंटिन्यू कोर्सेज नहीं कर पाते हैं। तो कई ऐसी यूनिवर्सिटीज है जो MSc biochemistry डिस्टेंस एजुकेशन के तौर पे देती है। उसमें कर्नाटका स्टेट ओपन यूनिवर्सिटी जो है, उसके बाद एमिटी यूनिवर्सिटी है, कलिंगा यूनिवर्सिटी है, एमके यूनिवर्सिटी, सुभारती यूनिवर्सिटी और कई ऐसी यूनिवर्सिटीज है जो ओपन यूनिवर्सिटी के तौर पर इस कोर्स को कंडक्ट करती है। अगर कोर्स फीस की हम लोग बात करेंगे तो तीन हजार से लेकर तीन लाख तक कोर्स फीस है। जैसे मैंने BSc के समय कहा था, state universities, central universities, private universities और प्राइवेट कॉलेजेस, इनके हिसाब से ये फी का स्ट्रक्चर एडजस्ट किया होता है। हम लोग अगर जॉब करते हैं तो हमें मिनिमम दो से लेकर छः लाख तक हमें सैलरी मिल सकती है सालाना। अगर हम लोग टॉप रिक्रूटिंग कंपनीज और रिसर्च इंस्टीट्यूट देखते हैं तो उसमें हमें कई रिसर्च इंस्टीट्यूट है, बायोटेक्नोलॉजी कंपनीज है, फॉरेंसिक साइंस सेक्टर है, एनवायरमेंटल एजेंसीज है। उसके बाद जैसे प्राइवेट कंपनीज इन्फोसिस है, गेल है, गवर्नमेंट की कोई कंपनीज है, ओएनजीसी है, भेल है, विप्रो है और Johnson and Johnson, ISRO, Ranbaxy, pharmaceutical company में सिप्ला, बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो कंपनीज है ये सिंजीन, बायोकॉन, एमक्योर इत्यादि कंपनियां हमें MSc biochemistry के बाद जॉब देती हैं। यहाँ पर मैंने कुछ यूनिवर्सिटीज एंड कॉलेजेस दिए हैं जो कंडक्ट करते हैं MSc biochemistry कोर्स। उसमें से टॉप पे आता है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, जैन यूनिवर्सिटी है, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में एमिटी यूनिवर्सिटी है, Aligarh Muslim university, Chandigarh university, Mount Carmel college, AIIMS Delhi and यहाँ पर महाराष्ट्र में से कई यूनिवर्सिटीज के नाम मेंशन किए हैं जो MSc biochemistry course conduct करते हैं। उसमें डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी औरंगाबाद, उसके बाद Savitribai Phule Pune university, Fergusson college, North Maharashtra university, Shivaji college, Shivaji university Kolhapur, R T M N U Nagpur university, S R T university Nanded इत्यादि यूनिवर्सिटी जो है वो biochemistry, MSc biochemistry course conduct करते हैं। मैंने यहाँ पर एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन दिया है जहाँ पर हमें किन किन क्षेत्र में हमें जॉब मिल सकता है। यहाँ पर हम लोग अगर देखेंगे तो कॉलेज प्रोफेसर, जैसे MSc के बाद अगर हम लोग सेट नेट या फिर PhD करते हैं तो हमें सीनियर जूनियर लेवल पे कॉलेज प्रोफेसर के तौर पे हम लोग जॉब कर सकते हैं। उसके बाद बायोकेमिस्ट और फार्मास्यूटिकल केमिस्ट के तौर पर हम लोग कई यूनिवर्सिटी, कई रिसर्च इंस्टीट्यूट में काम कर सकते हैं। इसके अलावा स्पेशलाइज्ड जॉब्स अगर हम लोग देखेंगे तो उसमें फार्मासिस्ट है, फॉरेंसिक साइंटिस्ट की पोजीशंस है, वहां पर हम लोग काम कर सकते हैं। अगर हम लोग नॉन ट्रेडिशनल जॉब देखेंगे तो उसमें साइंस जर्नलिस्ट है, उसके बाद biochemistry, pharmaceutical sales representative, other potential jobs है जो टॉक्सिकोलॉजी से रिलेटेड है, हाई स्कूल टीचर और मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो भी जॉब्स हैं वो हमें मिल सकते हैं MSc biochemistry के बाद। यहाँ पर मैंने एक चार्ट बनाया है जहाँ पर मैंने प्रोफाइल, जॉब प्रोफाइल बना दिखाई है, उसके बाद शॉर्ट में डिस्क्रिप्शन दिया है और, और ऑन एन एवरेज हमें कितना सैलरी मिल सकता है वो भी मैंने लिखा है। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि रिसर्च साइंटिस्ट जिसमें हमें छः से साढ़े छः लाख तक पेमेंट मिल सकता है सालाना, लैब टेक्नीशियन जिसमें तीन लाख तक हमें पेमेंट मिल सकता है। एज अ फार्माकोलॉजिस्ट अगर हम लोग जॉब करते हैं तो हमें पाँच से छः लाख तक ऑन एन एवरेज सालाना पेमेंट हमें मिल सकता है। और सबसे महत्वपूर्ण जो है as a professor, as assistant professor अगर हम लोग MSc biochemistry कंप्लीट करके नेट सेट या PhD करते हैं तो इस तौर पर हम लोग काम कर सकते हैं और हमें सालाना सालाना दस लाख तक पेमेंट मिल सकता है। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कि हम लोग MSc biochemistry के बाद क्या कर सकते हैं और क्यों कर सकते हैं। उसमें सर्वोत्तम ऑप्शन जो है वो है PhD. जॉब्स के अलावा हमारे लिए PhD भी महत्वपूर्ण साबित हो सकता है, क्योंकि PhD भारत में ही नहीं बल्कि दुनिया में भी one of the highly valued degree मानी जाती है। पर मैंने कुछ जनरल इंट्रोडक्शन दिया है। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि जैसे PhD करने के बाद हमें बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज के दरवाजे हैं वो ओपन होते हैं।
जैसे PhD के बाद हम लोग अगर देखेंगे तो as a lecturer, as a professor, जो भी स्टेट या सेंट्रल यूनिवर्सिटीज और रिसर्च सेंटर्स है उसमें हम लोग researcher as a researcher job कर सकते हैं। इसके अलावा भी जो PhD डिग्री होल्डर है वो जॉब कर सकते हैं पब्लिशिंग हाउस में, जो रिसर्च रिसर्च आर्टिकल्स पब्लिश करते हैं। उसके बाद जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स है, लॉ फर्म्स है, कंसल्टेंसी जैसे रिलेटेड जो जॉब्स है वो हम लोग PhD के बाद कर सकते हैं। यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि PhD के लिए जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो भारत में क्या है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, हमें मास्टर डिग्री होल्डर होना जरूरी है। जो रिप्यूटेड यूनिवर्सिटीज है वो कैंडिडेट्स को नेट, सेट, यूजीसी नेट, गेट इत्यादि के बेसिस पे PhD पे PhD के लिए एडमिशन देते हैं। कई यूनिवर्सिटीज या कॉलेजेस में एमफिल जो है वो प्री रिक्विजिट माना जाता है PhD एडमिशन्स के लिए। ईयर की अपेयरिंग जो स्टूडेंट्स है वो भी इस एंट्रेंस को या PhD एडमिशन टेस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। नेट, सेट, गेट के अलावा भी हमारा इंटरव्यू का जो भी परफॉर्मेंस रहेगा वो कंसिडर किया जाएगा अगर हमें PhD में एडमिशन देना है तो। इसके बाद वैलिड गेट स्कोर होना भी जरूरी है और उसके साथ ही एमटेक और एमई जैसे इंजीनियरिंग का पोस्ट ग्रेजुएशन होना भी जरूरी है अगर हमें इंजीनियरिंग में PhD करना है। कोर्स फीस के बारे में अगर हम लोग देखेंगे तो टेंटेटिवली वो बीस हजार से लेकर तीस हजार या फिर कुछ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में दो लाख से लेकर तीन लाख तक फीस लगती है। अब PhD करने के बाद मैंने जैसे ब्रीफली पहले बताया था तो हमें क्या-क्या जॉब के रोल मिल सकते हैं। जैसे जैसे हम लोग रिसर्चर के तौर पर जॉब कर सकते हैं, साइंटिस्ट के तौर पर जॉब कर सकते हैं, as a lecturer, as a professor job कर सकते हैं। कई रिसर्च और कई रिसर्च इंस्टीट्यूट है या फिर पब्लिकेशन हाउस है, उसमें हम लोग ऑथर, राइटर के तौर पर काम कर सकते हैं। उसके अलावा journalist, editor, critic, independent consultant, independent consultant और इंडस्ट्रियल जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट लैबोरेटरीज है उसमें आ, काम कर सकते हैं। और इसके बाद जो ऑप्शन हमें बचता है वो है पोस्ट डॉक्टरल फेलोशिप। अब हम देखेंगे कि पोस्ट डॉक्टरल फेलोशिप के लिए क्या एलिजिबिलिटी होती है और कितनी फेलोशिप हमें मिल सकती है। अगर हम लोग एलिजिबिलिटी की बात करते हैं तो हमें PhD होना जरूरी है, साथ में कुछ पब्लिकेशंस भी, हाई इंपैक्ट फैक्टर पब्लिकेशंस भी होने जरूरी है। और इसके लिए हमें स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है और कई फॉरेन यूनिवर्सिटीज है, फॉरेन एजेंसीज है, हमें फेलोशिप देते हैं। यहाँ पर अगर हम लोग देखेंगे तो सेंट्रल गवर्नमेंट की नेशनल पोस्ट डॉक्टरल फेलोशिप है, जो वो NPDF भी हम लोग शॉर्टकट में बोलते हैं।
वो हमें देती है पचपन हजार रुपये प्रति माह। उसके साथ हाउस रेंट अलाउंस जो होता है वो भी मिलता है। कैंडिडेट्स ने थीसिस सबमिशन करने के बाद अगर पोस्ट डॉक को एडमिशन लिया है तो उनको प्रति माह पैंतीस हजार फेलोशिप मिलती है। उसके बाद हाउस रेंट अलाउंस भी मिलता है, रिसर्च ग्रांट होती है दो लाख सालाना और ओवरहेड चार्जेस मिलते हैं एक लाख रुपए सालाना। इसके अलावा कई एजेंसी जैसे मैंने बोला था उसमें Fulbright Nehru post doctoral fellowship है, वो हमें प्रति माह दो लाख रुपए स्टाइपेंड देती है। उसके अलावा कुछ बेनिफिट्स भी होते हैं। सर्प की जो हमारे डीएसटी की जो पेरेंट एजेंसी है उसकी भी ओवरसीज पोस्ट डॉक्टरल फेलोशिप है, वो हमें कम से कम सवा दो लाख तक प्रति महीना हमें फेलोशिप देती है। और इंडिविजुअल फेलोशिप जो होते हैं कई रिसर्च इंस्टीट्यूट की होती है, वो हमें दो से लेकर तीन लाख तक प्रति महीना हमें फेलोशिप मिल सकती है अगर हम लोग फॉरेन से पोस्ट डॉक करते हैं। इसके अलावा प्रोजेक्ट्स जो होते हैं इंडिविजुअल प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर्स के जो फॉरेन कंट्रीज में है, वो हमें दो से लेकर तीन लाख तक पेमेंट दे सकते हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी BSc Biochemistry से लेकर MSc Biochemistry, PhD और पोस्ट डॉक्टरल फेलोशिप तक। मैंने कोशिश की है कि मैं ये वीडियो हिंदी में अच्छी तरह से बनाऊं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और, और हमारी उच्च शिक्षा से रिलेटेड, हायर एजुकेशन से रिलेटेड जितने भी वीडियो, एडमिशन नोटिफिकेशन अगर आपको देखने हैं तो आप मुझे फॉलो करना मत भूलिए। मेरा फेसबुक पेज है दी Versatile Scientist नाम से और आ, मेरा यूट्यूब चैनल है डॉक्टर नामदेव तोगरे यानी कि दी Versatile Scientist के नाम से। तो आप इस वीडियो को ज़्यादातर लोगों के साथ शेयर कीजिए और, और बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पे। तब तक के लिए thank you.